प्रेविद्यार्तियों नमस्कार साथियों नमस्कार आज आपके सामने एक बहुत एहम वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ जैसा कि हम सभी की आसाएं थी हमें इंतजार था कि COVID-19 के कारण जो समय बरबाद हुआ है जो कक्साएं बरबाद हुई है उसके कारण पाठिकरम में कठोती होगी या नहीं होगी तो उसका एक तरीकिसे निराकरण माध्यमिक सिक्साबोर्ड ने कर दिया है और पाठिकरम को 30% तक कम कर दिया है तो आज हम वीडियो में देखेंगी कक्साबारा हिंदी अनिवारी का कम किया गया पाठिकरम और कौनसा पाटेकरम रखा गया है तो आप यहाँ पे देख रहे हैं माध्यमिक्सिक्साबोड राजस्तान अजमेर और यह बिल्कुल परमानिक खबर है और माध्यमिक्सिक्साबोड की साइट पर पाटेकरम को उपलब्द करवा दिया गया है जिसका सीर्षक दिया गया है परिक्सा 2022 के लिए संग्सिप्ति करत पाथिकरम ककसा 12 तो यहाँ पर ककसा 12 का पाथिकरम हम हिंदी अनिवाये का इस वीडियो में देखेंगे और एक एक करके सभी विशे के जो पाथिकरम के वीडियो है वो आपको इस चैनल के उपर मिलेंगे तो सबसे पहले मैत पूर्ण निर्देश तो यहां सामानी निर्देश है कुछ निर्देश नमबर एक COVID-19 परिपेकसे में लंबे समय तक विद्याले नहीं कुले और विदिवत सिक्षन बादित हुआ अता है 2022 के लिए विभाग्य निर्देश आनुशार पार्टिकरम में 30% की कटोती की गई है पूरण पार्टिकरम बोर्ड की वेबसाइट पर पूरवे में अप्लोड कर दिया गया था अता है यहां के वल पार्टिकरम में सम्मिलित अध्याय इकाई के नाम और अंकभार का उलेक किया गया है पार्टिकरम से हटाए गए अध्यायों का विवरण आलक से दिया गया है साथी प्रायोगिक प्रीक्सा के लिए भी कुछ निर्देश है कि प्रायोगिक प्रीक्सा वाले विशों में विद्याले में उपलब ध्रश्रादनों को ध्यान में रखते विए संस्ता परदान या परिक्सक 30% पार्टे करम में कटोती अपने इस्तर पर करेंगे ऐसे विशेजिन की परिक्सा बोर्ड इस्तर पर आयोजित नहीं होती है या सतर परियंत मुल्यांकन के आदार पर अंक और ग्रेडिंग विद्याले द्वराबोर्ड को प्रेसित किये जाते हैं उनके पार्टे करम में 30% की कटोती समंदी संस्ता परदान और विस्याध्यापक स्वयम विवेक से 70 प्रियंत कराएगे अध्यन की आदार पर करें इसके बाद पॉइंट नमबर पांच का है कि पार्टे करम में सम्मलित विस्यवस्तू की अध्यायर और इकाई वार विस्तिरित जानकारी के लिए पूरुवे में अपलोड किये गे पार्टे करम का अवलोकन करें निर्देश नमबर छे बूड परीक्षा के पर्शन पत्रों में पाठिकर में दिये गई इकाई वार अंकवार एउं अंकवार के अंकवार में 25 परतिसत का विचलन या परिवरतन संबव है प्रशन पत्र में बहुत चैननात्मक अति लगूतरात्मक लगूतरात्मक निबन्दात्मक सभी प्रकार के प्रशन पूज़े जाएंगे model प्रशनपत्र सिगरी बोर्ड की वेबसाइट पर अप्लोड किये जाएंगे तो ये है निर्देश अब देखते हैं कि यंदी अनिवारी का क्या पाठेक्रम रहेगा तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं मादिमेशिक्सा बोर्ड राजस्तान परीक्सा 2022 के लिए संक्सितिक्रत पाठेक्रम हिंदी अनिवारी का क्सावारा जिसका विसे कोड है 1 इसका समय रहेगा आपका प्रशनपत्र का सवा 3 गंटे प्रशनपत्र के लिए अंक रहेंगे सी सत्रांक रहेंगे 20 और पूर्णांक रहेंगे 100 मतलब यह बोर्ड की आपकी अंक्ताली का बनेगी अब पूछा क्या जाएगा आपटित बोध यानि अपठित गद्यास और पद्यास है वो 12 नंबर के आएगे रचनात्मकलेखन पत्र निबंदादी है वो 16 नंबर के आएगे वहवारिक व्याकरन है वो 8 नंबर की होगी आरोप उस्तक 32 अंकी होगी और वितान 12 अंकी होगी अब जो पेपर का खंड एक होगा वो होगा आपटित बोध का यानि आपटित गद्यास और आपटित पद्यास चै प्रशन गद्यास में से परती एक एक का चै अंके ये कुल मिलाकर आपटित बोध यानि खंड एक होगा वो आपके होगा 12 नंबर का खंड दो जो 16 नंबर का होगा इसमें निबंद होगा विकल्प सहीत 300 सब्दों में लिखना 5 अक्का निबंद होगा फिर पत्तर और प्रारूप लेखन इसमें अरतसास की पत्तर निवीदा वि विकल्प सहीत होंगे और ये होंगे चार के इसके बाद इसमें रचनात्मक लेखन में आपके एक नई पाठ्थी पुस्तक जो जोड़ी गई है वो आएगी अभिवेक्ति एव माद्यम पुस्तक इसमें विबिन माद्यमों के लिए लेखन जो है उस पर आदारित दो चार तेरा और तीन सोडा सोडा अंका होगा आपके रचनात्मक लेखन उसके बाद बाद आती है हिंदी व्याकरण की तो हिंदी व्याकरण में भासा व्याकरण और लीपी का परिच्चे दो अंका सब्द सक्ती दो अंकी और अलंकार दो अंके तो व्याकरण सीसर्थ के अं दो भाग टू वो होगी 32 अंकी और उसमें क्या होगा एक व्याख्या गद्य भाग से जो विकल्प सहीत होगी और 6 अंकी होगी एक व्याख्या पद्य भाग से विकल्प सहीत होगी एक अंकी होगी मतलब व्याख्या आएगी आपके 12 नंबर की दो निबंदात्मक प्रश्ण एक गद्यबाग सेर एक पद्यबाग सेर इनमें विविकल्प होंगे सो सब्दों में उतर देना होगा परती एक प्रश्ण पांच का मतलब दो प्रश्ण है वो दस अंके एक लगूत्रात्मक प्रशन पद्यभाग से होगा 30-40 सब्दों में उतर 2 अंक का होगा एक लगूत्रात्मक प्रशन गद्यभाग से होगा 40-60 सब्दों में उतर और 3 अंक का होगा यहाँ पे अंतर है पद्यभाग का 2 अंक और गद्यभाग का 3 किसी कवी या लेख का परिचे 80-100 सब्दों में उतर और ये एक प्रशनोगार अंक होंगे आपकी 5 उसी प्रकार बात करें खंड 4 की पाठ्य पुस्तक वितान तो वितान में एक निबंदात्मक प्रशनोगा विकल्प सहित 120 सब्दों में उतर और ये प्रशनोगा 6 अंक का 6 अति लग उत्रात्मक प्रशनोंगे 20 सब्दों में उतर और ये भी एक एक अंक के मतलब 6 अंक के तो वितान आपकी पाठ्य पुस्तक होगी वो होगी 12 अंक की अब ककसा 12 में हिंदी अनिवारिये कूल पूर्णा कसी संक्सित्ति करत जो पाठ्य करेम है वो क्या है तो आपठित बोध है वो यथावत्रेगा कुछ भी नहीं अटाया है रचनात्मक लेखन है वो यथावत्रेगा कुछ भी नहीं अटाया है अभिवेक्ति ये माध्यम पाठ्य पुस्तक पर आदारित कुछ भी नहीं अटाया है और व्यावारिक व्याकरण में से कुछ भी नहीं अटाया है तो इन में से ये अटाया नहीं है अब पुस्तकों में क्या रखा है क्या हटाया है तो देखिए ये पाट्य पुस्तक आपके है आरो और आरो पाट्य पुस्तक की बात करें तो इसमें कौन शे पाठे करम पाठ है वो रखे है पाठे पुस्तक आरो भाग दो पद्य भाग में सम्मेलित द्याए ये रखे है अरिवन सराय बचन की कविता दोनों रखी है आत्म परिचे और आत्म परिचे और दूसरी जो कविता आपके पाठे करम में है निसा निमंतरन का गीत आलोक धनवा की कविता पतंग रखी है कुमर नारायन का पूरा पाठ है रगुवीर साई का है गजाननमादव मुक्ति बोध का है समसेर बादूर का है और फिराक गोरकपुरी का मतलब एक से लगा कर चैतक कुल मिला के सातवा आठवा अध्या है वो इसमें से अटाए गए गए है गद्य बाग की बात करें तो 11 महादवी वर्मा का पाठ जनेंदर कुमार का बारवा तेरवा धर्मवीर भारती चब्दों फनिसर रेणू सोडवा सज्या रजिया सज्या जहीर और सत्रवा अजारी परसाद द्वेदी ये पाठ रखे है और पाठी पुस्त की बात करें वितान की तो वितान में सिल्वर वेडिंग और जूज यहां पे आप यह देखें यह जूज है तो यह दोनों पार्ट है वो संपुर्ण रूप से रखे गए हैं अब आगे के प्रश्ट में अपने देखते हैं कि और क्या रखा है और कौन से हटाए हैं अब यहा क्या अटाए है तो पार्टि पुस्तक आरो में सूरी कांतिर पार्टी निराला का पूरा पार्ट हटा दिया गया है और उमा संकर जोसी का पूरा पार्ट अटा दिया गया है पार्ट संक्या साथ आठ और दस यह अटा दिये हैं बात करें गद्य बागी तो इसमें पाट अठा दिया गया है बात करें पाट्टे पुस्तक वितान की तो अतीत के दबे पाओं पूरा पाट अठा दिया गया है और चोथा पाट डाइरी के पन्ने इसको भी पूरा अठा दिया गया है कुल मिला के तीन गद्य भाग के और दो पद्य भाग के आरो पुस्तक में से आपके पाँच पाट अठाए है जबकि वितान पाटे पुस्तक में से आपके दो पाट अठाए है इन साथ पाट के अलावा हिंदी अनिवारिये में कुछ भी नहीं अठाया है यह आप पूरी तर आइति का पाटिकरम है, राजनिती विग्यान का पाटिकरम है, या इतियास का पाटिकरम है, उसके बारे में आपको बताए जाएगा, वह वीडियो आप जरूर देखें, और इस वीडियो को अधिक से दिक लाइक सेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बहुत-बहुत धन् जय हिंद जय भार